Rafale deal पर मोदी सरकार को घेरने की राहुल गांधी की एक और कोशिश फेल नजर आ रही है। PAC के सामने अटॉर्नी जनरल और CAG को बुलाने के लिए PAC अध्यक्ष Mallikarjun Kharge को समिति के सदस्यों का समर्थन नहीं मिला है।
Rafale deal पर Supreme Court के फैसले से संजीवनी मिलने के बाद सरकार के लिए एक और राहत वाली खबर आई है। Supreme Court ने अपने फैसले में जिस CAG की रिपोर्ट का हवाला दिया था, उस पर राहुल गांधी ने दावा किया था कि Mallikarjun Kharge की अध्यक्षता वाली PAC के सामने ऐसी कोई रिपोर्ट नहीं दी गई है, जिसके बाद खड़गे ये चाहते थे कि अटॉर्नी जनरल और CAG को PAC के सामने तलब कर पूछा जाए कि CAG रिपोर्ट आखिर संसद में कब पेश की गई है। लेकिन चूंकि केंद्र सरकार ने Supreme Court में CAG और PAC पर हलफनामा दाखिल कर दिया है, लिहाजा इसकी संभावना बेहद कम है कि खड़गे CAG और अटॉर्नी जनरल को समन करने के लिए PAC के दूसरे सदस्यों से बात करें। बीजेडी का कहना है कि दो हज़ार अठारह उन्नीस के लिए PAC के एजेंडे में Rafale deal नहीं था, लिहाजा पूरी समिति के सामने AG और CAG को तलब नहीं कर सकते हैं। बीजेपी का कहना है कि CAG और AG को समन करना Supreme Court के फैसले पर सवाल उठाने जैसा है। PAC के बाईस सदस्यीय पैनल में बीजेपी का बहुमत है, क्योंकि उसके बारह सांसद शामिल हैं। साथ ही सहयोगी दलों शिवसेना और अकाली के भी एक एक सांसद हैं, जबकि खड़गे समेत Congress के तीन सांसद हैं। इसके अलावा टीएमसी के दो सांसद व टीडीपी, बीजेडी और ए आई ए डी एम के के एक एक सांसद हैं।